पानी का घोड़ा अगर किसे कहा जाता है तो वो है हिप्पोपोटामस जो की 16 गंटे से भी ज़्यादा पानी में रेगे कुद को थंडा करते हैं हिप्पोटामस एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है नदी का घोड़ा ग्रूप में रहने वाले हिप्पोटामस का वज़न 4000 किरो से भी ज़्यादा हो सकता है इसी के साथ 16 गंटे पानी में रहने के बाउजित हिप्पो ना सास लेख सकते हैं और ना पानी में तेर सकते हैं साथ ही हिप्पोटामस ना हाथी की तरह विजटीरियर होते हैं रात में समय ज़्यादा हिप्पो घास खाते हैं आठ किलोमेटर तक घुम कर वो 35 किलो तक खा जाते हैं इसी के साथ हिप्पो को सुरज की गर्मी बरदास नहीं होती इसी लिए हिप्पो के वाड़ी से रेड कलर का तरल पदार्थ निकलता है जो कि उसे गर्मी से रोकता है साथ हिप्पो अपनी मूँ को 180 डिग्री तक खोल सकते हैं इसी के साथ शेर और बबबर शेर से भी ज़्यादा मजबूत गात कर सकते हैं हिप्पो पोटमास भारी वजन होने के बाउजीजे 30 किलोमेटर की स्पीड से भाग सकते हैं साथ हिए कैंगरी हिप्पो मगर मजबबर शेर और इंसान को मार सकता है आपको कैसे लगे इस दर्या के गोड़े के फैक्ट ये कमेंट करके ज़रूर बताए तब तक के लिए नौलेज को शेर करें